Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज इस video में आपको कुछ ऐसे Plants के नेम बताने वाली हूँ जिनकी अगर आप अभी कटिंग लगाओगे तो सिर्फ वन वीक के अंदर आपको उनका रिज़ल्ट मिल जाएगा। कुछ प्लांट तो ऐसे हैं कि जिनकी कटिंग लगाने के बाद वो सूखते भी नहीं हैं, क्योंकि जब हम कटिंग लगाते हैं तो एक बार प्लांट ज़रूर सूखता है, लेकिन इन Plants की अगर आप कटिंग लगाओगे तो बिल्कुल नहीं सूखेगी और बहुत ही खूबसूरत आपके गार्डन में ये प्लांट लगने वाले हैं। मिट्टी हमेशा आपको कोकोपीट और मिट्टी या फिर वर्मी कंपोस्ट इस तरह की मिट्टी लेनी है, बहुत ज़्यादा उसमें हार्ड नहीं रखना है। इस तरीके की मिट्टी में लगा कर आपको छाया में रख देना है, जहाँ पर उन्हें सुबह की आधा एक घंटे की धूप मिले, उससे ज़्यादा धूप ना मिले। इस तरीके से आपकी कटिंग बहुत ईजी तैयार होगी। सो फ्रेंड्स, फर्स्ट नंबर पर मेरे सामने आप ये देख रहे हो baby sunrose. Baby sunrose plant देखने में इतना सुंदर लगता है, इसके फूलों से ज़्यादा इसकी पत्तियां सुंदर लगती हैं, एकदम बिल्कुल गद्दे टाइप की होती हैं। ये जो है प्लांट हमारा सर्कुलेंट फैमिली से होता है, तो इस प्लांट में पानी कम चाहिए होगा। ज़्यादा पानी अगर हम डालते हैं तो ये ख़राब हो जाता है। सनरोज इसे इसलिए बोलते हैं कि इसे पूरा दिन की धूप चाहिए होती है और जितनी अच्छी धूप में आप इसे रखते हो उतने ही ज़्यादा ये फ्लावर देता है। और छोटी से छोटी कटिंग इसकी चलती है। इसके अगर आप पत्ते भी लगा दोगे तो इसके पत्तों में से भी जड़ें निकलना शुरू हो जाती हैं। हैंगिंग बास्केट में भी आप इसको लगा सकते हो, बहुत खूबसूरत प्लांट है। सेकंड नंबर पर है हमारा जेड। तो जेड प्लांट भी मेरी नज़र में जेड प्लांट से हार्डली कोई प्लांट नहीं है, क्योंकि जेड प्लांट का क्या है कि इसके टिप्स अगर आप इतना सा एक टॉप से कटिंग लेकर इसका लगा दोगे वही तैयार हो जाएगा। मैंने अपने ये सभी जेड प्लांट देखिए कटिंग से तैयार किए हुए हैं। सिर्फ एक प्लांट मैं नर्सरी से लेकर आई थी और उसके बाद मैं इन मैंने ये सारे इसके तैयार किए हैं। तो ये जेड जो होते हैं इन्हें अगर आप बोनसाई के लिए तैयार करना चाहते हो तो कर सकते हो। मैं देखिए इस तरीके से कोशिश थोड़ी करती रहती हूँ बना बना के बोनसाई। बहुत हार्डी सा प्लांट है, आप इसे धूप में रखो, छाँव में रखो, कैसी भी मिट्टी में रखो, इसके लिए बिल्कुल एक्स्ट्रा केयर करने की बहुत ज़रूरत नहीं है। ना कोई इसमें कीड़ा लगता है, ना कोई इसमें ज़्यादा खाद भी डालने की ज़रूरत नहीं है। इसमें सिर्फ आप अगर गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट वो भी दस दिन में पंद्रह दिन में डाल दोगे, उसी से ये बहुत अच्छा ग्रोथ करता है। तो करना क्या है, टॉप से एक कटिंग लेनी है और मिट्टी में सिंपल बिल्कुल नॉर्मल लगा देना है, वहीं से आपकी कटिंग तैयार हो जाएगी। इसे आप हैंगिंग पॉट में भी लगा सकते हो क्योंकि फैलता है चारों साइड, तो बहुत सुंदर ये प्लांट लगता है जेड। इसके बाद थर्ड नंबर पर है हमारा sweet potato vine. Sweet potato vine भी मेरे पास ये दो साल से हैं और मैंने इसे कटिंग से ढेरों प्लांट इसके तैयार किए हैं। स्वीट पोटैटो वाइन भी हैंगिंग बास्केट के लिए बहुत अच्छा प्लांट है और इसकी कटिंग भी लगाने के बाद सूखती भी नहीं है। सिर्फ एक जैसे हम कटिंग लगा देंगे, एक दो पत्ता इसका सूखेगा, उसके बाद बिल्कुल नहीं सूखने वाली। गोबर की खाद इसमें भी सिर्फ डालिए, इसके अलावा कोई फर्टिलाइज़र की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। मैंने देखिए इसमें गोबर की खाद डाली हुई है, इसी से ये बहुत अच्छा ग्रोथ करती है। इसके आपको दो से तीन कलर मिल जाते हैं। मेरे पास इसके दो कलर हैं, ये पर्पल है और पैरेट कलर है। इसे हम हैंगिंग पॉट में भी लगा सकते हैं और जैसे पॉट में बीच में स्टिक लगा के मनी प्लांट को लगाते हैं, इस तरीके से भी आप इसको लगा सकते हो। स्वीट पोटैटो वाइन घर में जो शकरकंदी हम लेकर आते हैं उससे भी आप ग्रो कर सकते हो। मैंने ग्रो किया था, वीडियो भी बनाया था, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। फोर्थ नंबर पर हमारा प्लांट है चैन प्लांट या फिर हैंगिंग प्लांट। चैन प्लांट भी बोलते हैं, हैंगिंग प्लांट भी बोलते हैं। बहुत ज़्यादा हार्डी प्लांट है और सिर्फ दो से तीन दिन में कटिंग तैयार लग के इसकी। इसके पास क्या है देखिए, इस तरीके के ये प्लांट निकलते हैं इसके स्टेम में और इनमें नीचे की साइड इसकी जड़ें होती हैं। तो यहाँ से कट करके हम इसे अपना न्यू प्लांट तैयार कर सकते हैं और हैंग करेंगे तो बहुत सुंदर ये प्लांट लगता है। और ये पूरा दिन की धूप में पड़ा हुआ है, छाया में भी आप इसे रख सकते हो और धूप में भी रख सकते हो। इसकी पत्तियां फैली होती हैं तो बहुत सुंदर लगता है। मैंने देखिए एक प्लांट से ही इसके कई सारे प्लांट अपने तैयार किए हुए हैं और बहुत ज़्यादा खाद वगैरह कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ गोबर की खाद वगैरह इतना ही डालते रहो, उसी से बहुत अच्छे से ग्रोथ करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट प्लांट है रियो प्लांट। रियो प्लांट की पत्तियां देखिए देखने में बहुत सुंदर लगती हैं क्योंकि ये नीचे की साइड से पर्पल कलर की होती हैं और ऊपर से ग्रीन कलर की होती हैं। तो एक बहुत ही सुंदर सा लुक रियो प्लांट आपके गार्डन को देगा। इसके, इसका क्या है कि इसके नीचे से बेबी प्लांट निकलते हैं बहुत सारे। मैंने ये प्लांट जो है इसका कटिंग से ही तैयार किया हुआ है और बहुत जल्दी से ना तो सूखता है ना मरता है और सिर्फ आपको इसमें गोबर की ही खाद डालनी है, इसके अलावा कोई इसमें ज़्यादा खाद डालने की ज़रूरत नहीं है। और इसे आप हैंगिंग पॉट में भी लगा सकते हो, देखने में बहुत सुंदर लगता है। वैसे नर्सरी में भी ये प्लांट ज़्यादा महंगा नहीं मिलता है, लेकिन रियो प्लांट जो है इसे छाया में रखने से, धूप में रखने से कोई ख़राब होने वाला नहीं है। इसके एक प्लांट से आप ढेरों प्लांट इसके तैयार कर सकते हो। काफ़ी हार्डी सा प्लांट होता है, बस पानी का थोड़ा इसमें ध्यान रखिए। इसके बाद नेक्स्ट प्लांट है हमारा मोस रोज़। तो मोस रोज़ का सभी को पता है कि कटिंग से बहुत इजी तैयार होता है। इसके टॉप से छोटी-छोटी कटिंग भी आप लगा दोगे तो बहुत इजी तैयार होता है। हाइब्रिड मोस रोज़ जो होते हैं उनकी कटिंग भी इजी तैयार होती हैं और इन देसी की भी। मेरे प्लांट पर देखिए आप कितनी सारी कलियां बनी हुई हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ कटिंग लगाई हुई हैं, ये हाइब्रिड वाले मोस रोज़ की हैं।
और देखिए बहुत ही अच्छे से तैयार हो गई हैं सभी कटिंग। एक ही पोट में इस तरीके से आप कटिंग लगाकर रख दोगे तो नेक्स्ट सीज़न के लिए भी आपके पास ये सेव हो जाता है। इसके फ्लावर देखने में बहुत सुंदर लगते हैं और इसके बहुत सारे कलर आपको नर्सरी में भी मिल जाते हैं। बहुत ज़्यादा महंगा ये नहीं मिलता है। देखिए मैंने इस वाले पोट में भी कितनी सारी कटिंग लगाई हुई है, क्योंकि इसमें ना पानी का ध्यान रखना होता है। अगर आप ज़्यादा पानी डालोगे और जैसे बरसात होती है तो बरसात की वजह से भी ये प्लांट ख़राब हो जाता है। तो उस टाइम पर सबसे अच्छा है कि इसे सेव करने का कि कटिंग बहुत सारी लगा लो आप इसकी, वो सब ग्रो हो जाएंगी। इसके बाद नेक्स्ट प्लांट है हमारा कोलियस प्लांट। कोलियस के रंग बिरंगे पत्तों के लिए ही हम इसे अपने गार्डन में ऐड करते हैं। कोलियस देखने में बहुत सुंदर लगते हैं और बहुत सारी वैरायटी इनकी आपको मिल जाती हैं। मैंने देखिए जो मेरे इसके मेन प्लांट हैं वो मेरे बालकनी में रखे हुए हैं और अभी मैं टेरेस पे हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने कुछ कटिंग लगाई थी, शायद से सात से आठ ही दिन हुए हैं और ये कटिंग मेरी बहुत अच्छे से तैयार हो गई हैं। तो इन वाले पोट में भी मैंने ये सब प्लांट अपने कटिंग से तैयार किए हुए हैं। तो इसका भी क्या होता है कि इसे टॉप से आपको कटिंग लेनी है और लगा देना है। कोलियस को ज़्यादा घना करने के लिए आपको उसे पिंच करते रहना है। जैसे ही टॉप से हम पिंच कर देते हैं उसके पास दो ब्रांच निकलती हैं। नेक्स्ट प्लांट है हमारा क्लांचू। क्लांचू भी बहुत ही खूबसूरत सा प्लांट होता है। हाइब्रिड क्लांचू होते हैं, देसी क्लांचू होते हैं। तो ये मेरा हाइब्रिड वाला क्लांचू है जिसकी मैंने वन वीक पहले तीन कटिंग लगाई थी एक ही पोट में, और देखिए तीनों कटिंग बहुत अच्छे से तैयार हो गई हैं। जब न्यू पत्ता हमारी कटिंग में से निकलने लग जाता है तो उस टाइम पर हमें पता चलता है कि कटिंग हमारी सक्सेसफुल हो गई है। इसकी मिट्टी देखिए आप, ज़्यादा पानी इसमें नहीं डलता है, इसमें मैंने सिर्फ गोबर की खाद ही ली थी। इसके बाद नेक्स्ट प्लांट है हमारा लोरोपेटलम। इस प्लांट का नेम है। मैंने देखिए इसकी वन वीक पहले कटिंग कुछ लगाई थी जो कि बहुत अच्छे से ग्रोथ कर गई हैं। इस पर पर्पल कलर की पत्तियां निकलती हैं और ये ज़्यादातर से हैज बनाने के काम आते हैं या फिर सड़कों किनारे बहुत सारे जो आपने देखा होगा पर्पल कलर की पत्तियों वाले प्लांट खड़े होते हैं, ये वही वाला लोरोपेटलम है। तो यहाँ पर देखिए ये वाला भी मैंने कटिंग से ही ग्रो किया हुआ है। इस पर भी न्यू न्यू पत्तियाँ निकलना शुरू हो गई हैं। इसकी पत्तियाँ देखने में बहुत सुंदर लगती हैं प्लांट की और काफ़ी हार्डी सा भी प्लांट होता है। नेक्स्ट हमारा प्लांट है स्पाइडर प्लांट स्पाइडर प्लांट का क्या होता है कि जब ये बड़े हो जाते हैं तो इनके पास से रनर निकलना शुरू हो जाते हैं। इसके जो आसपास प्लांट निकलते हैं उन्हें बोलते हैं रनर। तो उन प्लांट से आप अपने घर में कितने भी प्लांट तैयार कर सकते हो, बहुत इजी और जल्दी से ख़राब होने वाला बिल्कुल भी नहीं है ये प्लांट। सिर्फ ध्यान रखना है कि इसमें पानी कम चाहिए होता है। अगर इसमें ज़्यादा पानी डालते हैं तो इसकी पत्तियाँ नीचे से गल जाती हैं, इसलिए आपको इसमें पानी कम डालना है, खाद कम डालनी है, सिर्फ गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट आपको डालना है। नेक्स्ट हमारा प्लांट है विंका। तो विंका जो हाइब्रिड वाले विंका होते हैं, इनकी कटिंग भी तैयार करना बहुत इजी होता है और देखने में ये बहुत सुंदर भी लगते हैं। काफ़ी कलरफुल फूलों वाले इनके प्लांट मिल जाते हैं, बहुत सारे कलर में आपको मिल जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए, मैंने ये वन वीक पहले इसकी कुछ कटिंग लगाई थी और मेरे इन कटिंग पर फूल भी आना शुरू हो गया है। तो ये कटिंग मैं दिखाती हूँ, मैंने आपको ये कोकोपीट में मैंने इसकी कटिंग लगाई थी। तो इस तरीके की होती है सॉफ्ट मिट्टी। तो अगर आप कोकोपीट में और वर्मी कंपोस्ट में कटिंग लगाते हो तो बहुत ईजी तैयार होती हैं। इनके जो देसी प्लांट होते हैं वो तो जल्दी से कहीं पर भी ग्रो हो जाते हैं। सो friends, इस video में इतना ही। I hope आपको ये video पसंद आया हो तो please like, share and channel को subscribe ज़रूर करें बेल आइकन के साथ। So thank you so much and bye bye.